Hello students, welcome to my YouTube channel. आप देख सकते हैं आदिवासी और अनुसूचित जाति वर्ग के बच्चों के लिए JEE और NEET जैसे एग्ज़ाम के लिए मिलेगी स्पेशल कोचिंग। केंद्र को भेजा गया है प्रस्ताव। जी हाँ, आप सब जानते होंगे कि यहाँ पर एकलव्य स्कूल की बात कही जा रही है। आदिम जाति और अनुसूचित जाति के स्टूडेंट्स को अब स्पेशल कोचिंग देने की तैयारी प्रदेश की सरकार कर रही है। विभाग के मंत्री डॉक्टर प्रेम साय सिंह टेकाम ने शुक्रवार को नया रायपुर के मंत्रालय में आवासीय और आश्रम श्रेणिक संस्था संस्थान समिति संचालक मंडल की बैठक ली। बैठक में 21-22 के शैक्षणिक सत्र में 11वीं और 12वीं के स्टूडेंट्स के लिए JEE और NEET जैसे प्रायोगिक परीक्षा के लिए स्पेशल कोचिंग का प्रस्ताव केंद्र को भेजा, भेजने पर सहमति दी। इस प्रोजेक्ट के तहत रेगुलर पढ़ाई के अलावा प्रदेश के आश्रमों या आदिवासी हॉस्टल में रहकर पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को स्पेशल कोचिंग का फ़ायदा मिलेगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे सिर्फ एकलव्य स्टूडेंट्स के बच्चों के लिए नहीं है, जो कि हॉस्टल आश्रम में रह के पढ़ाई करते हैं उन बच्चों के लिए भी है, और जो कि आदिवासी हॉस्टल में रहते हैं उनके लिए भी है। और यहाँ देख सकते हैं इस सत्र में चार नए हॉस्टल भी खुलेंगे। सत्र 21-22 में केंद्र सरकार ने प्रदेश में चार नए एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय शुरू करने की स्वीकृति दी है। यह स्कूल जशपुर जिले के विकास खंड मोनोरा के ग्राम में खुलेगा, रायगढ़ में एक खुलेगा, सरगुजा में एक खुलेगा, यहाँ पे लिखा गया। मंत्री डॉक्टर टेकाम ने कहा कि प्रदेश में संचालित आवासीय और आश्रम स्कूल के प्राचार्यों और शिक्षकों को समय-समय पर ट्रेनिंग भी दी जाएगी। विभाग के अधिकारियों ने बताया कि राज्य में 2021 में भारत सरकार ने 29 नवीन एकलव्य आदर्श विद्यालय स्वीकृत किए थे, जो शुरू किए जा चुके हैं। साल 2005 में 8 एकलव्य विद्यालय के साथ ही योजना शुरू हुई थी। इसमें आदिम जाति और अनुसूचित जाति वर्ग के बच्चे रहकर पढ़ाई करते हैं। छठवीं में एडमिशन के लिए टेस्ट होगा। हाँ, आप ये सब जानते हैं कि 15 जुलाई को होना है एग्ज़ाम छठवीं में प्रवेश के लिए, और इसका वीडियो हम पहले आपको बता चुके हैं। तो ये जो नई योजना है वो 2020 21-22 के लिए है, जो कि इस साल 11th और 12th में है, उन बच्चों के लिए NEET और JEE की ये कोचिंग होगी। इस कोचिंग के बारे में थोड़ी और डिटेल में बात करते हैं। जब तक कोरोना की स्थिति रहेगी तब तक ये कोचिंग ऑनलाइन होगी, और जैसे ही कोरोना की स्थिति ठीक होती है ये कोचिंग जो है ऑफलाइन होगी आपके ही ज़िले में जहां आप रहते हैं। ये प्रोजेक्ट बहुत जल्दी शुरू होने वाला है। इसके लिए भी आपको नोटिफिकेशन आएगा, कैसे अप्लाई करना है सब कुछ आएगा, हम आपको अपडेट्स करते रहेंगे। तो आप इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you so much for watching.